नमस्कार मित्रों, मैं हरेराम कुमार एक बार फिर से आप सभी का hi tech haldhar में बहुत बहुत स्वागत करता हूं दोस्त। और आज हम जो पढ़ने वाले हैं हॉर्टिकल्चर यानी वेजिटेबल्स के एक नया टॉपिक जिसका नाम है Seed rate. आप सब जानते हो कि बीज दर से तो प्रश्न आते ही आते हैं, तो सारे बीज दर को मैं आपके सामने एक ही स्लाइड में लेकर आया हूं, यानी 15-20 मिनट के वीडियो में हम हॉर्टिकल्चर के वेजिटेबल क्रॉप के लगभग जितने Seed rate होते हैं दोस्त वो हम आज कवर करने वाले हैं। जरा आप मेरे से, मेरे साथ जुड़कर आप भी आंसर देते जाओ कि जल्दी जल्दी से कि कहां कहां कौन सा कितने Seed rate होते हैं, और मैं आपको आज स्लाइड के माध्यम से दिखाना चाह रहा हूं। सबसे पहला दोस्त ओनियन, प्याज, ये बहुत एग्जाम में पूछे जाते हैं और इसके लिए मैंने आपको कॉन्सेप्ट भी दिया था कि प्याज के ना दो सीजन होते हैं, तो क्या-क्या होते हैं आपने बताया, ये आप जानते भी होंगे। एक तो होता है रबी सीजन दोस्त और एक होता है इसका खरीफ सीजन, यानी रबी सीजन और खरीफ सीजन। अगर मैं इसकी बात करूं कि रबी सीजन और खरीफ सीजन, चलो यहां लिख देता हूं ओनियन के बारे में और ये कॉन्सेप्ट आप ध्यान रखना। फर्स्ट <clears throat> रबी सीजन और दूसरा है इसका खरीफ सीजन। अब वे सब्जी जिसका फल के अलावा कोई अन्य भाग खाते हैं तो इसकी बुआई हम करते हैं रबी सीजन, यानी उसको पसंद है ठंड, जैसे प्याज हो गया, लहसुन हो गया, कोल क्रॉप जितने हैं इनके फल के अलावा अन्य भाग खाते हो, तो इसके उपयुक्त जो है जलवायु, उपयुक्त सीजन क्या बनेगा दोस्त, उपयुक्त बनेंगे, जिसको फेवरेबल कंडीशन बोलते हो, ये बनेंगे रबी। और खरीफ इसके लिए होगा कैसा, अनफेवरेबल, यानी अनुपयुक्त। अब जब फेवरेबल है दोस्त तो याद रखोगे इसमें बीज दर <clears throat> यानी सीड the, की बीज दर, Seed rate क्या होंगे, कम। और अनफेवरेबल कंडीशन में हमेशा बीज दर क्या लगते हैं, ज्यादा। ये कॉन्सेप्ट अपने को रखना है कि भाई जो फेवरेबल है उसमें Seed rate कम, जो फेवरेबल नहीं है उसमें Seed rate ज्यादा। अब आपने देखा कि रबी में Seed rate कितना है, 10 से 12, कहीं-कहीं इसको 8 से 10 भी लिखते हैं, तो आप घबराना नहीं, लेकिन अपने को ये याद रखना है जो अभी लिखा हुआ है स्लाइड पे, क्या है ये, 10 से 12 केजी। और खरीफ की बात करूं तो छोटी सी ज्यादा, यानी ढाई तीन केजी ज्यादा, 12 से 15 केजी। ये प्याज का बीज आपको दिखाया गया है, बहुत सारे प्रैक्टिकल एग्जाम में आप देखते हो कि हमें बीज भी नहीं पता होता यार कि फूल गोभी का बीज कैसा होता है। तो हमने तीनों पॉइंट आपको दिखाया और ये है आपका बल्ब। ये क्या है मेरे दोस्त? बल्ब। डायरेक्ट बल्ब के साथ भी अगर सोइंग करते हो, प्याज की दो तीन तरह की बुआई होते हैं, एक तो डायरेक्ट सीड आप यूज करो या तो बल्ब के साथ यूज करें, बल्बलेट लगा दो इसका, या सेट्स लगा दो, गांठ जिसको बोलते हैं गठिया, वो भी लगा सकते हो। तो सबसे ज्यादा बीज दर होंगे सेट में और सबसे कम बीज दर होते हैं किसमें? सीड के द्वारा। तो ये आपको याद होनी चाहिए। अगला पॉइंट आपके सामने है गार्लिक। प्याज का दोस्त कौन है? गार्लिक। गार्लिक में ये है बल्ब, ये है बल्ब, और ये जो एक आपने बाहर निकाल के रख दिया दोस्त, ये है क्लोव। ये क्या है? क्लोव। अब यहां हमने दिखाया कि ये जो सोइंग कर रहे हैं ये किसका कर रहे हो आप बताना। सर ये तो है क्लोव, बिल्कुल सही जवाब, ये है क्लोव। और क्लोव की बीज दर कितना होना चाहिए? 500 केजी प्रति हेक्टेयर। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट। क्लोव की बीज दर कितना होना चाहिए? 500 केजी प्रति हेक्टेयर, याद रहेगा। चले आगे, अगला पॉइंट आपके सामने है, आप देखें और खुद बताएं। बीट रूट, इसको बोलते हो हिंदी में, पहले भी बहुत हिंदी लिख चुका हूं, चुकंदर। ये क्या है? चुकंदर। अब ये आपने देखा बीट रूट, और इसको हम बोलते हैं बॉल। आपको मैंने पहले भी बोला था कि फल प्रकार इसका कभी-कभी सीड बॉल भी आते हैं। ये इसका सीड मैं आपको दिखा रहा हूं भूरे कलर का। इसके बीज दर साढ़े सात से लेकर आठ केजी प्रति हेक्टेयर। कहां आप गलती करोगे दोस्त, मैं आपको बताऊं, आप रेडिश में गलती करोगे। मूली की बात करूं तो मूली में बीज दर आपको अप्रोक्स लगभग 9 से 12 केजी के आसपास रखते हैं। और दूसरा कैरेट, कैरेट यानी कि गाजर, गाजर में कम रखेंगे। गाजर में अगेन रखते हैं कितना, 5 से 6 या 5 से 7 केजी के आसपास रखते हैं। तो ये तीनों में बड़ा कंफ्यूजन होता है, तो तीनों का एवरेज लगभग 7 केजी के आसपास, कम से कम एवरेज तक तो पहुंचोगे, उसके बाद अपने आगे पीछे करेंगे। तो रेडिश, बीट और कौन बोला, कैरेट। अगला है दोस्त पालक। पालक का बीज दर जेआरएफ में भी पूछा गया है बहुत बार। इसके होते हैं 25 से 30 केजी, और इसके भी आपको सीड का दर्शन करें, आप सीड देखे नहीं होंगे पालक का, इसलिए सीड। वे सब्जी जिसका फल के अलावा अन्य भाग खाते हैं ना, जैसे पालक हो गया, बथुआ हो गया, फूल गोभी हो गए, पत्ता गोभी हो गया, गांठ गोभी हो गया, ब्रोकली हो गए, ये सारे जो होते हैं उनके बीज ना हम कम देखते हैं, क्योंकि हमारे क्षेत्र में इसका बीज का उत्पादन कम होते हैं या ना के बराबर होते हैं। इसके बीज के उत्पादन के लिए ठंड जलवायु चाहिए, कोल्ड सीजन चाहिए दोस्त, जो हमारे यहाँ संभव नहीं है। ये हिमालय के रीजन ठंडे प्रदेश में होते हैं, तो इसलिए इसका हम लोग सीड कम देख पाते हैं, जो मार्केट से लाते हैं केवल वो देखते हैं।
अगला है कैबेज, ये भी हम देख रहे हैं कूल सीजन वेजिटेबल्स है, इसको भी पसंद क्या पड़ेगा, ठंड पसंद है, तो ये कूल सीजन वेजिटेबल्स कैबेज के आप बीज को देखें और ये आपका कैबेज, और कैबेज के यही भाग कहलाते हैं दोस्त हेड। क्या कहलाता है ये? हेड। और इसके Seed rate की बात करूं तो 375 से लेकर 500 ग्राम की। अब हम लगभग अप्रॉक्स सारे कोल क्रॉप की बीज दर को इसी रेशियो में रखेंगे। बीच बीच वाला एवरेज कोल क्रॉप का बीज दर कितना रखेंगे दोस्त? 400 ग्राम। आगे पीछे होगा वो तो देखूंगा, लेकिन अभी एवरेज कितना रखना है? 400 ग्राम। चाहे वो पत्ता गोभी पूछ ले या तो फूलगोभी पूछ ले या फिर ब्रोकली की बात करेगा, ब्रूसलस स्प्राउट की बात करूंगा, केवल केल की बीज दर होते हैं 1 केजी। किसका? केल का। तो ये सारे अप्रॉक्स आपको याद होंगे। अब आते हैं इसके बाद हम क्या, कॉलीफ्लावर, जिसको बोलते हो फूलगोभी। अब हम फूलगोभी की बात करें तो फूलगोभी की, फूलगोभी इसके तीन वेराइटी के बारे में मेनली पढ़ते हैं। कौन कौन? अर्ली वेराइटी, मिड वेराइटी और एक और लिख देता हूं लेट वेराइटी। तीन, अर्ली, मिड और लेट। अर्ली को कहते हो अगेती, मध्यम और ये हो गया पछेती। ये कैसा है दोस्त? पछेती, यानी मार्केट में जो सबसे पहले आते हैं। अब मार्केट में ये आ गया आपका अगस्त सितंबर में ही आ गए, फूलगोभी ले लो, फूलगोभी ले लो, अगस्त सितंबर में आ गए। तो उसकी बुआई कब किया होगा बताओ? मई जून में ही किया होगा। जबकि मैं क्या बोल रहा हूं, फूलगोभी को चाहिए ठंडा, तो ये मई जून का जो एरिया है, मंथ है, ये फेवरेबल है या अनफेवरेबल है? अनफेवरेबल, सही है ना, अनुपयुक्त है। तो अनुपयुक्त का बीज दर मैंने क्या बताया बताओ, ज्यादा या कम? ज्यादा। बीज दर उसका क्या होंगे? अधिक होंगे, इसीलिए इसका होता है 500 से लेके 600 ग्राम। और मिड और लेट का बिल्कुल सेम 350 से लेकर 400 ग्राम। तो हमारा सही आंसर आ रहा है लगभग 400 ग्राम हमने याद किया कोल क्रॉप का। और केल को तो छोड़कर, केल अपने सिलेबस में भी नहीं है तो अपने याद हो जाएंगे। और अर्ली वाले का ज्यादा होता है क्योंकि इस समय मौसम उपयुक्त नहीं है, अनफेवरेबल, और अनफेवरेबल में बीज दर ज्यादा लेते हैं। तो यहां तक मैं बताऊं कोई समस्या? ये हो गया इसका क्या, कर्ड। और इसकी मैच्योरिटी इंडाइसेस की बात किया, ये फूल कॉम्पैक्ट है, यही इसकी मैच्योरिटी इंडाइसेस है, कॉम्पैक्टनेस। कॉम्पैक्टनेस इसकी क्या है, मैच्योरिटी इंडाइसेस। ये फूल पीला नहीं हो जाए इसके लिए एक ऑपरेशन करते हैं जिसका नाम है ब्लैंचिंग। क्या नाम है दोस्त? इसका नाम है ब्लैंचिंग। ये आप अगले क्लास या जब फूलगोभी पढ़ेंगे तो डिटेल में पढ़ेंगे कैसे इसकी एरोमा खराब ना हो, ये कर्ड पीला ना हो जाए, इसके बचाने के लिए, सूर्य की रोशनी से बचाने के लिए ब्लैंचिंग करते हैं।
अगला है दोस्त <clears throat> स्प्राउटिंग ब्रोकली। ये आपको ब्रोकली का इमेज दिख रहा होगा, ये इसके सीड दिख रहे हैं। अब ये ब्रोकली जो है, ब्रोकली की बीज दर भी कितना मैंने बोला, 400 से 500 ग्राम। तो कोल क्रॉप तो अपने याद हो गए, 400 से 500 ग्राम। ब्रुसलस स्प्राउट 400 से लेकर 500 ग्राम। तो वो एवरेज जो मैंने दिया था वो आपको अगर डेटा फिट हो गया तो 4-5 हम याद कर लेंगे। जैसे सर कैबेज याद हो गया, कॉलीफ्लावर याद हो गया, ब्रोकली याद हो गया और ब्रूसलस स्प्राउट याद हो गया। ये चार कोल क्रॉप का बीज दर जिसकी 400 से लेकर 500 ग्राम रखेंगे, पर अगेती फूलगोभी की बीज दर थोड़ी सी ज्यादा मेरे बंधु 500 से लेकर 600 ग्राम, क्योंकि वो जलवायु क्या है, अनफेवरेबल, अनुपयुक्त है। चले आगे बढ़ें। अगला है नॉल कॉल। केल की जगह मैं क्या बोल रहा था, नॉल कॉल, ये सही करना। नॉल कॉल का कितना है, 1 से 1.5 केजी, ये इंपॉर्टेंट है। नॉल कॉल, केल नहीं, नॉल कॉल, इसका 1 से 1.5 केजी। और ये आप नॉल कॉल देख रहे हो, ये इसका सीड। तो यहां पे एक स्टार लगा के आप याद रखना, जो JRF हॉर्टिकल्चर से कर रहे हो या बड़े एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, केवल क्या रखोगे, नॉल कॉल, और इसमें क्या होते हैं, 1 से 1.5 केजी SEED rate. आगे बढ़ते हैं। अगला है केल। केल बिल्कुल सही है, केल मैं वहां पे बोल रहा था, आप उसको थोड़ी सी चेंज कर लेना, बाय मिस्टेक हमसे भी गलती हो जाते हैं कभी-कभी। केल का बीज दर तो बिल्कुल सही है 400, तो यानी 400 में किसका है, cabbage, cauliflower, broccoli, Brussels sprout और केल, इन पांच की बीज दर आपने कितना याद किया, एवरेज 400 से लेकर 500 ग्राम के आसपास होते हैं। लेकिन हमने क्या बोला, नॉल कोल की बात करें दोस्त तो इसकी SEED rate आपने कितना बोला, 1 से 1.5 केजी, सही है, नॉल कोल का 1 से 1.5 केजी। आगे बढ़े, नेक्स्ट। अगला जो इंपॉर्टेंट है अपने वेजिटेबल्स, उसका नाम क्या है, रेडिश, यानी मूली की बात करें। अब मूली की बीज दर अभी आपको हमने बताया था, मूली का 9 से 12, और इसी के इर्द गिर्द याद रखना है कैरेट। कैरेट का कितना बोला दोस्त, 5 से 7 के आसपास, 5 से 7 केजी, ये आप देख रहे हो मूली। आगे टर्निप, ये है सलजम। सलजम की बीज दर देखो 3 से 4 केजी। अब देखो चुकंदर और सलजम, ये आपको गलत करेंगे, चुकंदर और सलजम, तो सलजम का होता है आधा, किस किस सापेक्ष, चुकंदर, अगर चुकंदर 6 केजी है तो सलजम यहां पे कितना है, 3 केजी। 6 से 7 केजी क्या है दोस्त, चुकंदर है, तो 3 से 4 केजी क्या है, सलजम। क्या याद रखोगे, चुकंदर का आधा क्या है, सलजम, 3 से 4, और मूली के लगभग आधा गाजर, मूली के आधा गाजर और चुकंदर का आधा सलजम, ऐसे याद रखेंगे, थोड़ा थोड़ा पॉइंट।
अब हम बात करते हैं स्वीट पोटैटो, जिसको बोलते हो आप शकरकंद। ये क्या है? शकरकंद, जिसमें ट्यूबर होते हैं। ये क्या है मेरे बंधु? ये है ट्यूबर। और जो ट्यूबर वाले क्रॉप होते हैं इसमें ज्यादातर पाए जाते हैं क्या? कार्बोहाइड्रेट। क्या पाए जाते हैं? कार्बोहाइड्रेट। जैसे सर एक दो और नाम बताओ, जैसे ट्यूबर क्रॉप को, जैसे कोलोकेसिया की मैं बात करूं, स्वीट पोटैटो तो हो गया, पोटैटो हो गया, यहां पे कोलोकेसिया की बात करूं, कोलोकेसिया जिसको आप बोलते हो अरबी, क्या बोलते हैं? अरबी। याम की बात करूं, एलिफेंट फुट आम, रतालू जिसको बोलते हो, ये सब सारे कहलाते हैं ट्यूबर क्रॉप। और इसमें पाया जाता है ज्यादा मात्रा में क्या दोस्त? कार्बोहाइड्रेट। या तो फिर टॉपियोका की बात करूं जिसको बोलते हो कसावा, ये क्या है? कसावा। सबसे ज्यादा कार्बोहाइड्रेट किसमें पाए जाते हैं? कसावा में। कितना? 36% के आसपास। अब इसमें लगाते हैं कटिंग, रूट के कटिंग, और वो कितना होते हैं? चार हजार, चालीस हजार से पचास हजार कटिंग होना चाहिए प्रति हेक्टेयर। ये आप सही करोगे। आगे हम देखते हैं कुकुम्बर, खीरा की बात करूं तो आपको हमने याद कराया था कुकर विट्स में ज्यादातर बीज दर होते हैं साढ़े तीन से कितना, पांच केजी के आसपास ज्यादातर। कहां? कुकर विट्स में। कुकर बिट्स में अगर ज्यादातर बीज दर बोलूं तो कितना होते हैं? साढ़े तीन से पांच केजी। लेकिन यहां क्या है दोस्त? कुकुम्बर, खीरा, और खीरा का होता है कहीं ढाई से तीन केजी। इसको आप सही करना लगभग 1.5 से 2.5 केजी के आसपास याद रखना इसका खीरा। खीरा का कितना? 1.5 से लेकर 2.5 के बीच किसके बीज दर होते हैं दोस्त? खीरा के। तो ये आपको, ये तो आपके ट्वेल्थ वाले बुक में है, और ये हैंडबुक ऑफ हॉर्टिकल्चर में आप देखोगे तो ढाई से लेकर कितना है, साढ़े तीन केजी। तो ये बीज दर ना बहुत कंफ्यूजन होते हैं। कोई कोई आप बुक पढ़ रहे हो, आधा केजी कम लिख दिया, आप मेरे माथे आते हो सर उस बुक में तो ये लिखा हुआ है। तो हर बुक में क्या थोड़ी थोड़ी सी डिफरेंट होते हैं, ये डिपेंड करता है वहां की मिट्टी की उर्वरक शक्ति पे। नहीं कोई जहां आप देख रेख अच्छा कर रहे हो वहां बीज दर कम लगते हैं। जलवायु अगर अच्छा है, अभी मैंने बोला तो बीज दर कम लगेंगे। जलवायु अगर क्लाइमेट अच्छा नहीं है उस वेजिटेबल के लिए तो SEED rate ज्यादा लगेंगे। कोई ऑथर खीरा को महाराष्ट्र में लिख रहा है, कोई बिहार में लिख रहा है, कोई राजस्थान में लिख रहा है, तो हर में खीरा के बीज दर क्या आएंगे दोस्त? डिफरेंट डिफरेंट आएंगे, इसलिए इस पे घबराना नहीं है थोड़ी।
अगला हम बात करते हैं मस्क मिलन। खीरा और खरबूज के बीज दर कम होते हैं और इसको एवरेज आप दो केजी के आसपास याद रखना, डेढ़ से दो केजी, और यही होते हैं एक से दो केजी खीरा और खरबूज। ये मैं पहले भी याद कराया था। ये इसका नेटिंग स्टेज आपको दिख रहा होगा, ये बार बार मैं डिस्कस करता हूं क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है और इसको होलसम फ्रूट भी बोलते हैं। और ये आप देख रहे होंगे मस्क मिलन का बीज, सही है। चले आगे फटाफट बात करते चले। अगला है खीरा के बाद लॉन्ग मिलन, जिसको बोलते हो ककड़ी। ये दिख रहा होगा आपको लॉन्ग मिलन, ककड़ी आपने देखा, और ये है उसके बीज। इसके भी SEED rate कितना लेते हैं, दो से तीन केजी, तो ये भी आपको याद रहेंगे लॉन्ग मिलन। वाटरमेलन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्त, इसको कहते हैं तरबूज, और तरबूज का आपको सीड मिल गया, ये तरबूज आपको मिला। इस तरबूज की परिपक्वता अवस्था को कैसे मेजर करते हैं अगर बात करूं तो किसान इसको कैसे देखता है, इसको यहां से हटा देगा तो इसके नीचे की भाग जो ये भाग है यहां पे हल्का पीला कलर का आपको दिखाई देगा। कैसा कलर का दिखाई देगा दोस्त, ये यहां पे पीला कलर की दिखाई देगा, यही इसकी है परिपक्वता अवस्था। और इसकी SEED rate कितने हैं, साढ़े तीन से लेकर पांच केजी, सही है। आगे बॉटल गार्ड की बात करूं, बॉटल गार्ड ये आपको दिख रहा होगा, ये है दोस्त लौकी। ये क्या है, लौकी। अब इस लौकी की अगर हम बात करते हैं तो लौकी की बीज दर होते हैं कितना, तीन से पांच केजी। कितना होता है, तीन से पांच केजी। बॉटल गार्ड याद रखोगे, तीन से पांच केजी। बीटर गार्ड की बात करूं तो ये भी कहां है, देखो साढ़े चार से पांच केजी। तो अप्रोक्स जो कुकर बीट्स है वो साढ़े तीन से पांच के बीच आप याद रखना। ऑप्शन में आप चले जाओगे अप्रोक्स। और ख से खीरा, ख से खरबूज, इसके बीज दर तीन से कम रखना है, तीन से कम, दो केजी आ जाए, ढाई केजी आ जाए, इस तरह से। और प्रॉपर याद रखने के लिए तो आपको क्षमता है तो प्रॉपर आप याद रख लो, पर अप्रोक्स अपने बता रहा हूं कि याद हो जाएंगे। बीटर गार्ड ये खीरा याद हो गए आपको। अगला हम बात कर रहे हैं पॉइंटेड गार्ड। पॉइंटेड गार्ड को हिंदी में हम बार बार लिखते हैं, इसको बोलते हो परवल। क्या है दोस्त, परवल। और ये आपको दिख रहा है, ये है परवल। परवल की सीड हमने दिखाया, पर परवल का जो प्रोपगेशन होता है, प्रवर्धन होते हैं, वो होते हैं वाइन से, लत से, लता से, वाइन कटिंग। कौन सी कटिंग करते हैं इसमें, वाइन कटिंग। और ये कटिंग में रखते हैं दो हज़ार से लेकर पच्चीस सौ कटिंग प्रति हेक्टेयर। ये कुकरबिट्स है और कुकरबिट्स में डिस्टेंस, दूरी क्या रखते हैं, ज्यादा रखते हैं, सही है। आगे हम बात कर रहे हैं दोस्त जिसका नाम है वैक्स गार्ड। इसको हम बोलते हैं पेठा। क्या बोलते हो, पेठा। ये दिख रहा होगा आपको पेठा। सबसे लॉन्ग ड्यूरेशन वाले अगर कोई वेजिटेबल्स पूछे जो ज्यादा दिन तक जिसकी लाइफ होते हैं, इसको बोलते हैं लॉन्ग लाइफ।
Span, long life span. सबसे ज्यादा लाइफ स्पान अगर किसी वेजिटेबल्स का पूछा जाता है दोस्त तो वो कुकरबिट्स में अगर मैं बात करूं, स्पेशल कुकरबिट्स का आता है तो वो है पेठा, वैक्स गार्ड। इसकी लाइफ स्पान बहुत ज्यादा होते हैं और इसके भी बीज दर आप देख लो साढ़े तीन से चार के जी। तो आपको वो कॉन्सेप्ट से आप बीस वेजिटेबल्स को बता दोगे। अभी मैं एक समरी निकालूंगा, आपको लगेगा दो मिनट में सारे वेजिटेबल्स की SEED rate हमें याद हो जाएंगे। पर आप एक बार देखते जाओ, सारे बीज दर दिखाता हूं, सीड दिखा रहा हूं, फिर आप देखो एक एक स्लाइड बनाने में कितने टाइम लगते हैं, आप पढ़ते नहीं हो। अगला है रिज गार्ड, इसको बोलते हैं नसदार तोरई। कौन सा तोरई है दोस्त? नसदार तोरई, रिज गार्ड। तो ये रिज धारी धारी है इस पे, इसलिए इसको कहते हैं रिज गार्ड। इसके सीड का कलर भी पूछ लेते हैं। ये कहां तक पढ़ा रहा हूं, अगर आप बड़े एग्जाम देते हो ना तो प्रैक्टिकल क्वेश्चन आते हैं दोस्त, दो चार आज वो कॉन्सेप्ट गए, रटे रटाए प्रश्न तो आते ही नहीं कहीं। अब इसके बीज लड़का अगर देखे, कोई शहर का लड़का तोरई जानता ही नहीं। हम लोग गांव के हैं, किसान परिवार है, हमें पता है, लेकिन कोई शहर वाले लड़के नहीं जानते हैं। उन भाई बंधु के लिए मैं बनाया हूं कि तोरई का बीज देख लो, दर्शन करें इसे। और इनके भी बीज दर हैं दोस्त साढ़े तीन से कितना, पांच के जी। याद हो जाएगा कॉन्सेप्ट आपको। नेक्स्ट अपने पास है स्पॉन्ग गार्ड। इन दोनों के बीज में देखो आपको थोड़ी सी डिफरेंस भी होंगे। इसके बीज थोड़ी सी खुरदरा लग रहा है, इसको बाहर से हमने टच करने गया, अच्छा ये खुरदरा लग रहे हैं, नसदार नस है, इसको छुआ, अच्छा है ये चिकनी है, इसके बीज को भी छुआ तो ये भी कैसा लगा, चिकना लगा, तो इसको कहते हैं चिकनी तोरई। क्या बोलते हैं इसको दोस्त? चिकनी तोरई। तो ये हो गए आपके चिकनी तोरई, और इसका बीज दर ढाई से लेकर साढ़े तीन। तो बताओ नसदार और चिकनी में, रिज गार्ड स्पॉन्ग गार्ड में किसका बीज दर ज्यादा होता है, SEED rate ज्यादा होते हैं दोस्त, तो SEED rate ज्यादा होता है किसका, रिज गार्ड का, साढ़े तीन से पांच के जी इसका। जबकि स्पॉन्ग गार्ड की बात करूं तो ढाई से लेकर साढ़े तीन के जी, थ्री पॉइंट फाइव के जी। अब हम बात कर रहे हैं पंपकिन की, कद्दू की बात करें तो ये आप कद्दू देख रहे होंगे, इसका ये बीज का कलर आपको दिख गया, और ये SEED rate इसका कम है कितना, एक से दो केजी। पंपकिन की SEED rate कम होते हैं कितना, एक से दो। कारण क्या बोलोगे कि सर इसकी लॉन्ग डिस्टेंस 300 मीटर, 300 मीटर और इंटू <clears throat> यानी 100 इंटू तीन सौ सेंटीमीटर, मीटर नहीं, यानी तीन तीन मीटर पे तो एक एक प्लांट लगते हैं, इसीलिए इसकी बीज दर क्या है दोस्त, कम है। आगे हम बात कर रहे हैं अब लेट्यूस। लेट्यूस को कहते हैं सलाद क्रॉप है, ये नंबर वन सलाद क्रॉप के रूप में यूज होते हैं ये लेट्यूस आपका। इसका ये सीड दिख गया और इसका SEED rate भी कितना है, 400 से लेकर 500 ग्राम प्रति हेक्टेयर। अब हम बात करते हैं ओकरा। ओकरा अगेन इंपॉर्टेंट है अपने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ओकरा को भी दो सीजन में लगाते हैं दोस्त, कौन, ओकरा को दो सीजन में लगाते हैं। अगेन यहां से एक पॉइंट बनता है इसलिए अपने बात कर लेते हैं।
ओकरा का दो सीजन कौन-कौन होगा? तो एक होगा समर सीजन जिसको बोलते हो ग्रीष्मकालीन, और दूसरा होगा दोस्त खरीफ सीजन। खरीफ सीजन तो बारिश वाले मौसम ज्यादा अच्छा है कि गर्मी वाले मौसम? तो ये है मौसम ओकरा के लिए उपयुक्त हो जाएंगे, ये हो जाएगा दोस्त उपयुक्त। और ये कैसा हो गया? ये हो गया अनुपयुक्त, यानी ये उपयुक्त नहीं है, जिसको बोलते हो अनफेवरेबल, और ये हो जाएगा फेवरेबल। फेवरेबल में SEED rate ज्यादा या कम? तो फेवरेबल में SEED rate दोस्त कम और अनफेवरेबल में SEED rate ज्यादा। ये कॉन्सेप्ट पहले भी बना चुका हूं। अब ज्यादा तो यहां होता है 18 से 22 केजी प्रति हेक्टेयर, और इसका आधा कर लो लगभग 8 से 10 केजी प्रति हेक्टेयर। याद करने का बिल्कुल इजी तरीका, 8 और 8 यहां रहेंगे दोस्त, 18 से 22। अब आपको कॉन्सेप्ट मैंने बता दिया कि अनफेवरेबल में ज्यादा, अनफेवरेबल कौन है समर, और फेवरेबल कौन है दोस्त खरीफ सीजन। तो इसमें बीज दर क्या लेते हैं कम, 8 से 10 और 18 से 22 कर लोगे। 18 से 22 समर में और खरीफ में 8 से 10, ठीक है। इसके बीज का साइज देख लो आप, और ये हो गए आपके ओकरा। ड्रम स्टिक की बात करूं जिसका नाम है सेंजना, सेंजना। इसके फ्लावर कलर भी पूछता है तो फ्लावर कलर इसका होता कैसा है, व्हाइट। ये आप देख लो, ये क्या है ड्रम स्टिक, और इसके भी यूज करते हैं 500 ग्राम प्रति हेक्टेयर। फेनुग्रीक, मेथी की बात करूं दोस्त तो मेथी आप जानते हो, मेथी की बात करूं फेनुग्रीक तो इसके बीज दर है 10 से 15 केजी प्रति हेक्टेयर। मेथी आप देख रहे होंगे 10 से 15 केजी प्रति हेक्टेयर। यहां से इंपॉर्टेंट है, अब बीन की बात करने जा रहा हूं, जैसे फ्रेंच बीन, तो ये कहलाते हैं आपको राजमा। फ्रेंच बीन इंपॉर्टेंट है। फ्रेंच बीन का SEED rate जो होते हैं बूसी टाइप का 50 से लेकर 70 केजी प्रति हेक्टेयर। अब बीन की बात करूं तो इसकी SEED rate ज्यादा होंगे। अगला हम बात कर रहे हैं कॉफी, लोबिया, इस पे भी स्टार लगाना, ये लोबिया ये भी एग्जाम में बहुत बार पूछे जाते हैं लोबिया, इन दोनों पे ही स्टार लगाना, फ्रेंच बीन और लोबिया। इसका है 20 से 25 केजी प्रति हेक्टेयर, 20 से 25 केजी प्रति हेक्टेयर। अब आगे बढ़ते हैं डॉलिकॉस बीन JRF के लिए, ये सब अब अंदर की बातें हैं दोस्त। डॉलिकॉस बीन ये देख लो, डॉलिकॉस बीन इसका भी क्या है 20 से 30, जितने बीन हैं लगभग इसी रेंज में आएंगे फ्रेंच बीन को छोड़कर।
आगे बढ़ते हैं, कैरेट। कैरेट मैं पहले बता चुका हूं, गाजर, गाजर का बीज दर कितना बताया था, 5 से 6 केजी, जबकि यहीं पे आप याद रखना दोस्त, मूली का बार बार कराता हूं 9 से 12 केजी, और चुकंदर का हमने याद कराया था, चुकंदर का 6 से 7, और इसका आधा क्या था, सलजम, और सलजम का SEED rate, टर्निप का SEED rate 3 से 4 केजी। ये चारों में बहुत कंफ्यूजन होते हैं, आप एक ही बार इसको देखोगे तो याद हो जाएंगे, सही है। तो ये कैरेट का बीज है, ये आपको गाजर दिख रहे होंगे। हम आगे बढ़ते हैं, थोड़ी फास्ट करता हूं दोस्त क्योंकि पढ़ाना मुझे बहुत है और ट्वेल्थ लेवल से लेकर एआरएस लेवल तक मुझे पढ़ाना है दोस्त, तो आप भी हमारा कॉपरेट करें और थोड़ा-थोड़ा अगर वीडियो अच्छा लग रहा होगा तो थोड़ा शेयर कर दो इसे, और कमेंट में जरूर लिखो कि और पढ़ना क्या चाहते हो, स्पीड ज्यादा है कम है, तो इस जब तक आप मुझे नोटिस नहीं करवाओगे मुझे पता कैसे चलेगा कि आप क्या पसंद कर रहे हो। आलू की बात करूं तो आलू में ये है दोस्त आपका ट्यूबर, ये क्या है, ट्यूबर, और ट्यूबर में ये है बड, ये है कली, इसी कली से होता है इसमें क्या, जर्मिनेशन। और इसकी जो साइज होते हैं, इसका वेट की बात करूं, सॉरी दोनों बात करता हूं, वेट तो ये 45 से 50 ग्राम होना चाहिए। सोइंग के लिए जो आलू का वेट वजन होते हैं वो 45 से 50 ग्राम, और ये है खाने वाले आलू। तो कौन सा आलू बुआई के लिए उपयोग होता है, ये वाले ट्यूबर उपयोग करते हैं, और इसका लेते हैं 20 से 30 क्विंटल प्रति हेक्टेयर। देखो अब इससे क्या प्रश्न पूछेगा, कौन ऐसा वेजिटेबल्स है जिसमें आधी लागत, हाफ इन्वेस्टमेंट अगर बात करूं, हाफ इन्वेस्टमेंट किसमें लग जाते हैं, SEED rate में। SEED rate में यानी जितना टोटल खर्च है उसका आधा खर्च तो लग जाते हैं बीज दर में। तो वो कौन सा है दोस्त, आलू। आलू में बहुत खर्च लगते हैं बीजों को खरीदने के लिए। इस पे हम बहुत डिटेल चर्चा करने वाले हैं जब पोटैटो पढ़ेंगे दोस्त। अभी तो आप केवल एक ऊपर ऊपर व्यू पढ़ ले कि कौन कौन क्या है। टमाटर की बात करूं तो इसका बीज दर कितना है टमाटर का, 400 से लेके 475 ग्राम, 425 से लेके 475 ग्राम, यानी 450 ग्राम के बीच आप एवरेज याद रखना। यह है टमाटर के बीज दर। अगला पॉइंट हम बात कर रहे हैं ब्रिंजल। यहां से प्रश्न आया हुआ, बैंक में भी आए हैं, पिछले साल भी आए हुए हैं प्रश्न। इसका SEED rate कितना होता है, 375 से 400 ग्राम, यानी 400 से 500 ग्राम, बिल्कुल सही है दोस्त। लेकिन हाइब्रिड ब्रिंजल का अगर पूछ लिया जाए, हाइब्रिड ब्रिंजल, संकर ब्रिंजल को के बारे में पूछा जाए तो संकर में एक तिहाई कम कर देना, कितना, 1/3 क्या कर देना है दोस्त, कम। और 1/3 कम करोगे तो लगभग ये बचेंगे कितना, 150 ग्राम। 150 से 200 ग्राम तक भी ऑप्शन आ सकते हैं तो चलेगा। 150 ग्राम हमारे हो गए क्या, हाइब्रिड संकर ब्रिंजल की बात करें। नॉर्मल जो बीज दर ऐसे बात करते हैं तो वो कितना, 400 से लेकर 500 ग्राम हम बात करेंगे।
नेक्स्ट मिर्च की बात करता हूं तो सोलेनेसी में हम चल रहे हैं, आपको बिल्कुल फैमिली वाइज मैंने पढ़ाया, ये भी देखा होगा आपने। चिली की बात करूं तो चिली का आपको डेढ़ केजी प्रति हेक्टेयर, यह चिली की बीज आपको दिख रहा होगा, ये हॉट चिली का दर्शन करें आप। अगला कैप्सिकम की बात करते हैं तो कैप्सिकम में हाइब्रिड, अगर संकर की बात करूं, शिमला मिर्च की बात कर रहा हूं, किसका बात कर रहा हूं दोस्त, शिमला मिर्च की अगर बात कर रहा हूं तो इसमें अगर हाइब्रिड की बात करते हो तो 250 ग्राम प्रति हेक्टेयर, लेकिन लोकल वेराइटी की बात करूं तो कितना है, 300 ग्राम प्रति हेक्टेयर। ये शिमला मिर्च की बीज दिख रहा है और ये आपको शिमला मिर्च। अगला कुछ और इंपॉर्टेंट है प्लांटिंग मटेरियल, वो भी आज मैं कर देता हूं आपको, क्योंकि SEED rate के लिए एक ही स्लाइड अपने को बनाना है, ज्यादा बड़ा स्लाइड करना नहीं है। ये प्लांटिंग मटेरियल हम करेंगे दोस्त अगले क्लास में। हालांकि छोटी-छोटी पॉइंट है, एक मिनट में आप चाहो तो इसको मैं करवा देता हूं। बड़े एग्जाम की जो तैयारी कर रहे हैं वो करेंगे। बल्ब ये किसके लिए यूज करते हो बताओ, ओनियन के लिए। फटाफट रिवीजन करा लेता हूं। बल्बिल या क्लोव किसके लिए यूज करते हैं, गार्लिक के लिए। ये तो हो गया आपका प्याज, और ये हो गया दोस्त लहसुन, ये हो गया तानिया, मैंने बताया था ट्यूबर क्रॉप पर ये जेआरएफ के लिए है। ये एस्पेरेगस मैं बता चुका हूं जिसका स्पेयर आप खाते हो। कॉर्मल यूज करते हैं, ये याद रखना, कॉर्मल किसका है, कोलोकेसिया, जिसको आप बोलते हो क्या, अरवी, कोलोकेसिया। राइजोम किसके लिए यूज करते हैं, एरोवॉट्स, ये भी इमेज में बताया था पर आप ध्यान मत रखना। ये ट्यूबर किसके किसके लिए उपयोग करते हैं, प्लांटिंग मटेरियल पोटैटो के लिए यूज करते हैं, आम रतालू के लिए करते हैं, और जेरूसलम आर्टिचॉक के लिए करते हैं दोस्त। सकर्स या ऑफशूट किसके लिए यूज करते हैं, तो ग्लोब आर्टिचॉक के लिए। ये भी मैं आपको दिखा चुका हूं इमेज पर, ये आप ध्यान छोड़ देना। रूट कटिंग आप जरूर याद रखना। पॉइंटेड गार्ड अभी मैंने बात किया था, जिसको बोलते हो परवल, क्या बोलते हैं इसको, परवल, जो इंपॉर्टेंट है केवल वो ध्यान दे, बाकी इंपॉर्टेंट चीज तो मैंने पहले पढ़ा दिया, पर ये उसके लिए है जो बिल्कुल इससे जेआरएफ की तैयारी कर रहे हैं दोस्त। स्टेम कटिंग किसके लिए उपयोग करते हैं, आईवी गार्ड। आईवी गार्ड कहते हैं कुंदरू को, कुंदरू, आईवी गार्ड परवल के जैसा ही छोटा छोटा होते हैं, और ये आईवी गार्ड भी क्या है, कुकरबिट्स है। आप जानते हो गार्ड शब्द लगा ही रहता है किसके लिए दोस्त, कुकरबिट्स के लिए। नेक्स्ट पॉइंट वाइन कटिंग, अभी मैंने बोला था वाइन कटिंग किसके लिए उपयोग करते हैं, पॉइंटेड गार्ड के लिए। किसके लिए करते हैं, पॉइंटेड गार्ड के लिए। कुछ और है एक दो बात, टॉप सेट आया हुआ प्रश्न है, जेरूसलम आर्टिचॉक, अगर आपने वेजिटेबल साइंस से नीट नेट का एग्जाम दिया है तो उसमें आया था टॉप सेट, आप देख लो। बॉटम सेट भी आया हुआ है दोस्त, पोटैटो ओनियन के लिए या मल्टीप्लाई के लिए यूज करते हैं, पर ये आप छोड़ देना भी। मिनी सेट किसके लिए करते हैं, याम के लिए, काफी डीप पढ़ा रहा हूं। और होल फ्रूट, पूरे फ्रूट किसके लिए यूज करते हैं, चोचो। चोचो बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये क्या है चोचो, ये यह भी एक कुकरबिट्स है जिसमें पूरी फल लगाते हैं प्लांटिंग मटेरियल के लिए।
तो ये हो गया दोस्त आपको complete seed rate of vegetables. इससे ज्यादा बीज दर आप तो कभी ला ही नहीं सकते हो ढूंढकर, और आपके लिए सफिशियंट है। ये आधा घंटा के वीडियो आपको सारे इंफॉर्मेशन दे डाला, चाहे वो बीज की बात करूं, SEED rate की बात करूं या प्रैक्टिकली बात करूं, तो सब इंफॉर्मेशन आपके पास है दोस्त, कॉन्सेप्ट आपके पास है। फिर हम कल मिलते हैं आपको नए वीडियो के साथ। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।